तो दोस्तो आज की डेट में बहुत सारा फोन लाँच हो रहा है बहुत ही लोग प्राइज में और आप में से बहुत लोग कन्फियूज हो रहे हैं कि इतना रूपए जब खर्च कर रहे हैं एक स्वांट फोन के लिए तो कौन सा फोन खरी देना चाहिए कौन सा फोन सही रहा इस वीडियो को आप एंट तक जरू देखिएगा तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए तो यहां पा दोस्तो इस फोन की बैक साइड में इस बार क्यामरा देखनों मिल जाएगा जिसका प्राइमेरी सूटर लेंस होगा 64 मेग और एक देप सेंसर देखने को मिल जाएगा तो यहां पर इस वर इन्फिनिक्स का एनाय स्मार्ट फोन कैमरा का अमले में बहुत जादा जबरदस होने वाला है बागी जब फोन लांच होगा रिवीव करेंगे तभी मैं आप लोगों को डिटेल में बता पाऊंगा तो इस को सब्सक्राइब करने को बाद बेल आइकन को जरू प्रेस करकर रखिए तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फोन की डिस्पले के बारे में तो यहां पर दोस्तों इस फोन में 6.7 इंच का HD फिलस फंचोल IPS डिस्पले पैनल देखने को मिल जाएगा और साथ 16 मेगा पि भी मीडियाटिक के चिपसेट यूज किया गया था और इसमें भी मीडियाटिक के चिपसेट यूज किया जाएगा जो कि यह है लिए जी 85 के चिपसेट और यह चिपसेट दोस्तों काफी ज्यादा सही है और साथ साथ यह जो फोन है आपको दो रैम बेरीन में देखने को मि इसलेटा है तो गेंग का मामलेवे phone बहुत ज़्यादा सेही होगा camera का मामलेवे phone बहुत ज्यादा जबरदस्त होगा और साथ में Type-C port 3.5 एक audio jack भी देखने को मिल जाएगा और अब सबसे लास्ट में बात कर लेते हैं इस phone की pricing के बारे में और launch date के बारे में तो दोस्तों इस phone का जो वेज़ बेनेंट है मतलब 4G वाला उसका studying price हो सकता है 12,000 से और up to जा सकता है 16,000 तक तो 12,000 रेंज कंदरी आपको देखने को मिल जाता है 64 Megapixel का Quad Rare Camera, Functional Display, Mediatek के Helio G85 का चिपसेट और 6000 एमेज का बहुत बाड़ा बैटरी तो यहाँ पर कहीं न कहीं Infinix का NAS Smartphone वेलो फ़रमानी हो सकता है आप सबी के लिए बागी आप लोगों का राय आप मुझे कामट में जरू दीजिएगा एन दोस्तों नियूस के सबसे Infinix का NAS Smartphone 2020 on का स्टार्डिंग में लांच हो जाएगा बागी इस फोन के बारे में जैसे मुझे और अपडेट मिलता है मैं आप लोगों को सबसे बैल बताऊंगा तो इस चैनल को सबसे करने का बाद बेल आइकन जरू प्रेस करके रखिये